इसे बीच यूपी के संभल से एक बड़ी खबर ये है, कंटेनर और रोडवेस की बस में टकर हुई है हादिसे में साथ लोगों की मौत की खबर है, ये दर्दनाक हादसा आज सुभा हुआ 25 से जादा इसमें घायल बताए जा रही है कोहरे की वजह से तेजरफ़तार कंटेनर से रोडवेस की बस टकरा गई हादिसे पर मुख्यमंत्री योगी अधितनात ने दुख भी जताया है मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को मौके पर पहुचने के निर्देश भी दिये हैं तस्वीरे उस हादिसे की उसके बाद घटना इस्तल की तस्वीरे और तस्वीरों को देखिए कंटेनर रोडवेस की बस का जो हाल आगे से हुआ है आप इसी से अंदाजा लगाए कितनी जोरदार ये टकर रही होगी साथ लोगों की मौके पर मौत हो जाती है 25 से जादा लोग इसमें घायल है कोहरे की वजह से यानि visibility कम है देके सरदी का कहर कैसे टूपना शुरू हो चुका है सरदी बढ़ते ही बर्फ बारी क्यूंकि कई इलाकों में हुई है उसके बाद से ही ठंड बड़ी है और कोहरे की वजह से visibility कम है इसलिए गती पर नियंतरन रखना भी बहुत जरूरू है